नमस्कार, जय हिंद। आप सभी का स्वागत है आपके अपने इस YouTube channel star study centre पर। आज के इस क्लास में हम सभी लोग देखेंगे BA, BSc, BCom, BBA, BCA third year fifth semester co curricular paper analytic ability and digital awareness से Reasoning वाले भाग को। कल की क्लास में हमने सिद्धार्थ विश्वविद्यालय कपिलवस्तु सिद्धार्थ नगर द्वारा पंचम सेमेस्टर में करवाए गए पेपर का कंप्यूटर वाला पार्ट देखा था। आज की इस क्लास में हम लोग Reasoning वाला पार्ट देखेंगे जो कि क्वेश्चन नंबर एक से लेकर के क्वेश्चन नंबर 43 तक पूछा गया था। चलिए आज के इस क्लास को स्टार्ट करते हैं। यदि आप लोगों ने पिछला क्लास नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से जा करके देख सकते हैं। कंप्यूटर के क्वेश्चंस भी बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। देखिए यहाँ पे टोटल 100 क्वेश्चंस पूछे गए थे 100 मार्क्स के, और टाइम जो है दो घंटे का दिया गया था। चलिए भाई, महत्वपूर्ण निर्देश आप लोग क्लास को पॉज करके पढ़ सकते हैं। चलिए हम लोग अपना क्वेश्चन सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए पूछा गया था, वर्णमाला में के और आर अक्षरों के बीच में कौन सा अक्षर आता है? तो यहाँ पे जब आप लोग के से लेकर के आर तक लिखेंगे तो आप पाएंगे एन और ओ ये दोनों ही अक्षर के और आर अक्षरों के बीच में आते हैं। विकल्प में दोनों दिया गया है, तो अब ये यूनिवर्सिटी पर डिपेंड करता है कि कौन सा यहाँ पे विकल्प मान करके सही आंसर किया जाएगा, सही जो है नंबर किया जाएगा। चलिए भाई आते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न देखिएगा, दूसरा प्रश्न क्वेश्चन आप सभी के स्क्रीन पर। यदि ग्रैंडफादर शब्द के प्रत्येक दूसरे अक्षर को हटा दिया जाता है तो कौन सा अक्षर बाएं से छठा होगा? क्वेश्चन को इस प्रकार से समझिए। देखिए यहाँ पे शब्द ग्रैंडफादर लिखा गया है और कहा जा रहा है कि प्रत्येक दूसरा अक्षर हटा दीजिए। तो जी का दूसरा अक्षर आर है, हटा दीजिए। ए का दूसरा अक्षर एन है, हटा दीजिए। डी का बाद का दूसरा अक्षर एफ है, हटा दीजिए। ए के बाद का है टी, तो टी हटा दीजिए। एच के बाद देखिए ई आता है, ई हटा दीजिए। अब बाएं से छठा अक्षर, तो आप लोग गिनती स्टार्ट करिए, गिनती सभी को आता है ना। देखिए एक हो गया, दो हो गया, तीन हो गया, चार हो गया, पांच हो गया और छह हो गया। छठवें नंबर पे आपका जी आ रहा है, तो विकल्प में यदि कहीं पर जी लिखा गया है तो वही आप सभी का क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। यहां पे देखिए ऑप्शन नंबर डी दिया गया है, इसलिए डी वाला क्या हो जाएगा, जी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न देखिएगा, तीसरा नंबर का क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, एनालॉजी का क्वेश्चन है, सादृश्यता का प्रश्न है। यदि एक कार घोड़े की तरह है तो एक विमान डैश की तरह होगा। तो कार जो है दौड़ता है सड़कों पर, दौड़ती है सड़कों पर घोड़े की तरह, तो विमान जो है वो आसमान में, आकाश में उड़ती है एक पक्षी की तरह। ऑप्शन नंबर ए यहां पर इस प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा।
चलिए भाई आते हैं अगले प्रश्न पर। क्वेश्चन नंबर फोर सभी लोग देखिएगा। यदि एक पुस्तक एक पुस्तकालय की तरह है तो एक फूल डैश की तरह होगा। राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा गुलदस्ता। जिस तरह से लाइब्रेरी में बुक्स जो है डेकोरेटिव वे में रखी होती हैं, उसी तरह से एक बुके में क्या होता है, जो फ्लावर्स होते हैं वो डेकोरेटिव वे में अरेंज किए रहते हैं। चलिए भाई आते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न देखिएगा, क्वेश्चन नंबर फाइव देखिएगा, अर्थमेटिक Reasoning है। यहां पूछा गया एक व्यक्ति अपनी पत्नी से तीन वर्ष बड़ा है और अपने पुत्र से चार गुना बड़ा है। यदि तीन वर्ष के बाद पुत्र पंद्रह वर्ष का हो जाता है तो पत्नी की वर्तमान आयु क्या है? चलिए भाई तो मान लेते हैं पुत्र की वर्तमान आयु यक्स है, है ना, पुत्र की वर्तमान आयु यक्स है और व्यक्ति की वर्तमान आयु क्या होगी, वो पुत्र से चार गुना होगी, तो लिख दीजिएगा फोर एक्स। पुत्र की वर्तमान आयु यक्स और व्यक्ति की वर्तमान आयु फोर एक्स हो गई। अब प्रश्न जो कह रहा है वो कह रहा है कि तीन साल के बाद ये जो पुत्र की आयु है ये तीन साल के बाद तीन साल जब जोड़ेंगे तो उसकी आयु हो जाती है पंद्रह वर्ष। अब देखिए एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करिए, पंद्रह में से तीन जब आप लोग घटाएंगे तो क्या आता है आंसर, बारह आता है। तो अब जो पुत्र की वर्तमान आयु है वो बारह वर्ष निकल गई और तीन वर्ष के बाद देखिए बारह में तीन जोड़ेंगे तो पंद्रह हो जा रहा है। इतना आपको बात क्लियर हो गया। अब देखिए व्यक्ति की वर्तमान आयु देखिए वो फोर एक्स किए थे तो एक्स की वैल्यू चार में रख करके गुणा कर दीजिए तो बारह चौका कितना हो जाएगा, अड़तालीस हो जाएगा। व्यक्ति की वर्तमान आयु आपको पता चल गई। अब पूछ क्या रहा है, पत्नी की वर्तमान आयु। तो बताइए जब व्यक्ति अड़तालीस साल का है तो पत्नी इसकी पैंतालीस साल की होगी। क्यों? क्योंकि शुरू में ही कहा गया कि जो व्यक्तियां है वो अपनी पत्नी से तीन साल बड़ा है, तो इसका मतलब कि पत्नी जो होगी वो तीन साल छोटी होगी। तो अड़तालीस में से तीन घटाइए पैंतालीस आएगा और पैंतालीस आप सभी का क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी यहां पर इस प्रश्न के लिए करेक्ट आंसर होगा। चलिए भाई अब ये कन्वेंशनल मेथड था। अब इसमें देखिए सिक्स वाला क्वेश्चन है, सेम उसी प्रकार का है, तो इसमें हम ट्रिक अप्लाई करेंगे, हम लोग विकल्पों का सहारा लेके सॉल्व करेंगे। एक्स और उसके दादा की आयु में पचास वर्ष का अंतर है, मतलब जितनी आयु एक्स की है उसके दादा की आयु उससे पचास वर्ष अधिक है, है ना, या फिर जितनी आयु दादाजी की है एक्स की आयु क्या होगी, पचास वर्ष नीचे होगी। तो विकल्प ए से जब आप लोग देखिएगा, बी से देखिएगा, सी से देखिएगा, डी के देखिएगा, तो सबसे बड़ा देखिए हम सी देख पा रहे हैं पैंतालीस पंचानवे, पैंतालीस और पंचानवे। तो पैंतालीस और पंचानवे में देखेंगे तो पचास का हमको फर्क नजर आ रहा है। देखिए दादा की आयु पंचानवे साल है और पोते की आयु एक्स की आयु पैंतालीस साल है। पंचानवे में कितना घटाएंगे कि पैंतालीस आ जाए, पचास घटाएंगे तो पैंतालीस आ जाएगा। और वही तो कह रहा है कि अंतर है पचास वर्ष का, तो ये आपका एक फॉलो हो गया। अब देखिए छह वर्षों के बाद, तो छह वर्षों के बाद ये जो एक्स है, अगर ये पहले पैंतालीस साल का था तो छह साल के बाद इसकी उम्र इक्यावन साल हो जाएगी। और दादा की आयु अगर पंचानवे साल थी तो छह साल, छह साल के बाद ये कितने साल के हो जाएंगे, एक सौ एक साल के हो जाएंगे। अब कहा क्या है कि आयु का योग एक सौ बावन है, तो देखिए इक्यावन और एक सौ एक जब आप लोग जोड़ेंगे तो क्या आ जाएगा भाई? एक सौ बावन हो जाएगा। इसलिए विकल्प सी यहाँ पर आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा 45 और पंचानवे। उनकी वर्तमान आयु का मतलब पहले एक्स की वर्तमान आयु बताइए तो 45 साल और बाद में दादाजी की वर्तमान आयु बताइए तो पंचानवे साल, यही आपका राइट आंसर हो गया। अब जिस तरह से मैंने विकल्प सी को लेकर के सॉल्व किया है उस तरह से आप लोग प्रयास करिएगा चौबीस चौहत्तर, छब्बीस छिहत्तर और पच्चीस पचहत्तर, तो इसमें यह जो योग वाला कॉन्सेप्ट है ये नहीं बैठ पा रहा है, इसलिए आपका विकल्प सी ही करेक्ट आंसर होगा। चलिए भाई ले चलते हैं आप सभी को अगले प्रश्नों की तरफ। अगला प्रश्न देखिएगा आप सभी के स्क्रीन पर क्या है भाई। देखिए निर्देश दिया गया है प्रश्न संख्या सात से ग्यारह तक के लिए। क्या कहा गया, दी गई जानकारी को ध्यानपूर्वक पढ़िए और दिए गए प्रश्नों का उत्तर दीजिए। अब देखिए ये प्रश्न आपको बहुत लंबा लग रहा है लेकिन बहुत छोटा ही सवाल है। जब एक बार आप जो है डायग्राम बना लेंगे तो क्वेश्चन को बहुत ही आसानी से सॉल्व कर पाएंगे। देखिए कह रहा है कि एक परिवार में सात व्यक्ति हैं, कोई एक परिवार है जिसमें सात मेंबर है, सेवन फैमिली मेंबर्स हैं, जिनके नाम P Q R S T M और एन है। नाम भी दे दिया गया। उनकी आयु अलग अलग है। जाहिर सी बात है परिवार में सात लोग हैं तो लगभग तो आयु अलग अलग रहती ही रहती है। अब देखिए वे सभी क्रम में एक दूसरे से संबंधित हैं। क्रम में यानी पी क्यू से संबंधित, क्यू आर से संबंधित, एस जो है टी से संबंधित, ऐसे ही क्रम में एक दूसरे से संबंधित है। कोई किसी का चाचा है, कोई किसी का पिताजी है, है ना। चलिए अब यहां पे जानकारी पर आते हैं। जानकारी इस प्रकार दी गई है कि टी जो है क्यू से बड़ा है, ये टी जो है ये क्यू से बड़े हैं, लिख दीजिए क्यू से बड़े हैं। उसके बाद जानकारी आगे क्या दी गई है, पी जो है क्यू से बड़ा है, पी जो है ये क्यू से बड़ा है लेकिन टी से छोटा है, इस बात को भी ध्यान रखिएगा। अब अगला देखिए क्या कहा गया, आगे कहा गया एन और एस एक विवाहित जोड़ा है। तो सबसे पहले हमको विवाहित जोड़ा बना लीजिए, एन और एस की शादी हो गई है, एन और एस विवाहित जोड़ा है मतलब दोनों का ब्याह हो गया है। अब देखिए परिवार में तीसरा सबसे बुजुर्ग व्यक्ति अड़तीस साल का है, इस बात को यहीं तक रहने दीजिए। अगली बात क्या कही गई है, क्यू पी की बहन है, ये जो क्यू है ये पी की बहन है। तो देखिए भाई बहन को हम लोग एक लाइन से जोड़ देते हैं और पति पत्नी को हम लोग दो लाइन से जोड़ देते हैं। तो एन एस विवाहित जोड़ा था इसलिए दो लाइन से जोड़ दिए। क्यू और पी बहन भाई हैं तो बहन बहन है तो इनको हम लोग क्या करिए सिंगल लाइन से जोड़ दिए हैं। अब जानकारी दिया गया आर जो है पी का पिता है, आर क्या है पी का पिता है, और आपको पता है पी जो है क्यू की बहन है, तो पी और क्यू दोनों के पिता कौन हो जाएंगे, आर महोदय हो जाएंगे। तो इस तरह से आर लिख दीजिएगा। उसके बाद कहा गया परिवार में तीसरा सबसे छोटा व्यक्ति 35 वर्ष का है, एन परिवार का सबसे बुजुर्ग व्यक्ति है, मतलब सबसे परिवार का बुजुर्ग व्यक्ति एन है और ये पहली पीढ़ी को दर्शाएगा, है ना। इतनी बात आपको समझ में आ गई। अब देखिए आगे का हम बनाते हैं। आगे देखिए क्या कहा गया साथियों, एन परिवार का सबसे बुजुर्ग व्यक्ति है। आगे कहा गया एम टी का पति है, एम की शादी किससे हो गई, टी से हो गई, और एम जो है टी का पति है। कहने का मतलब ये जो एम है ये क्या होगा, पुरुष होगा, और ये जो टी क्या है ये जो है महिला होंगी, है ना, पति पुरुष ही तो होता है। चलिए आगे डाटा दिया गया, आर की मां की आयु उनहत्तर साल है, ठीक है, आर की मां की आयु उनहत्तर साल है, आर यम से छोटा है, परिवार में सबसे बुजुर्ग व्यक्ति एक पुरुष सदस्य है, सबसे बुजुर्ग व्यक्ति पुरुष सदस्य है। देखिए यम जो है, यन जो है यहाँ पे सबसे बुजुर्ग व्यक्ति होगा और वो पुरुष होगा। उसके बाद में अंतिम में जो डेटा दिया गया है वो दिया गया है क्यू यम की भतीजी है। अब इसमें हम डायग्राम आपको बना के दिखाते हैं, तब आपको क्वेश्चन बढ़िया से समझ में आएगा। देखिए भाई, सबसे पहले एन और एस क्या है, विवाहित पुरुष है, विवाहित जो है जोड़े हैं। उसके बाद में देखिए एस का जो है क्या होगा, यहाँ पे एम बनेगा, एम की शादी टी से हुई है, एम की शादी टी से हो गई है, ठीक बात है। उसके बाद में क्यू जो है एम की भतीजी है, क्यू जो है एम की भतीजी है, तो और आप इसके पहले जानकारी दिया आर पी का पिता है, तो आर को जोड़िए, आर को बनाइए, उसके बाद में पी का पिता है और पी की बहन कौन है, क्यू है। इतना डाटा आपको समझ में आ गया, इतना ही डायग्राम बनेगा बस। अब यहां से आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। देखिए विवाहित जोड़ा एन और एस हो गए, अब यहाँ पे एस के लड़का हुआ एम और आर, तो एम आर दोनों भाई हो गए, एम की शादी टी से हो गई, एम पति हो गया, टी पत्नी हो गया, आर के दो लड़के हुए, दोनों पी और क्यू जो है बहनें हैं। अब लास्ट में कहा गया क्यू जो है यम की भतीजी, ये जो क्यू है इनकी भतीजी है यम की। देखिए भाई का लड़का या लड़की भतीजा या भतीजी हो जाती है, आपको पता है। देखिए अब इसी के आधार पे आप लोग सॉल्व कर पाएंगे। एक बात और दिया गया है, आर की माँ की आयु उनहत्तर साल है, आर की माँ यही होंगी यस, जो की माँ होंगी एम की, क्योंकि दोनों भाई हैं तो इनका उम्र जो है उनहत्तर साल है। ठीक है, अब इतना डायग्राम समझ हो गया आपको। अब चलिए क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं। सेवन नंबर का क्वेश्चन देखिए, यदि एस और क्यू की कुल आयु पचहत्तर वर्ष है तो क्यू की आयु क्या होगी, है ना। एस की आयु आप सभी को पता है, एन और एस मैंने आपको यहां पे बताया था उनहत्तर, तो देखिए उनहत्तर प्लस क्यू करिए बराबर पचहत्तर कर दीजिए। इस समीकरण को जब आप सॉल्व करेंगे ये वाला इधर आ जाएगा, पचहत्तर में से उनहत्तर जाएगा तब बचेगा छह। ऑप्शन नंबर सी यहां पर इस प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। देखिए ये प्रश्न ऐसा है कि अगर आप एक मिनट भी ध्यान इधर उधर कर देंगे तो आपका गलत हो जाएगा। देखिए मैंने डायग्राम जब बनाया था तो उसमें एस पी से किस प्रकार संबंधित है, तो दादी से संबंधित है। कैसे भैया, फिर से डायग्राम बनाते हैं। विवाहित जोड़ा, एम जो है टी का पति है, आर इनके भाई हैं, आर पिता है पी और क्यू के। अब देखिए पूछा गया है एस पी से किस प्रकार से संबंधित है, यानी ये जो है इनसे किस प्रकार से संबंधित है, तो फर्स्ट जनरेशन, सेकंड जनरेशन और थर्ड जनरेशन, मतलब कि दादी लगेंगी एस जी, तो दादी पर लगा दीजिएगा। ऑप्शन डी यहां पर इस प्रश्न के लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए एज वाला खेल, देखिए भाई एज वाला खेल क्या है, निम्नलिखित में से कौन व्यक्ति पैंतीस साल का है, तो फिर वही डायग्राम बनाइए, कौन व्यक्ति पैंतीस साल का है, है ना। देखिए आर हमने बना दिया, पी और क्यू, तो पी क्यू तो देखिए सबसे छोटे होंगे, पी और क्यू क्या हो जाएंगे, सबसे छोटे हो जाएंगे। उसके बाद में सबसे बुजुर्ग व्यक्ति एन है, उसके बाद सेकंड नंबर पे बुजुर्ग व्यक्ति उनहत्तर है और उसके बाद में तीसरा बुजुर्ग व्यक्ति जो है दिया गया है डाटा में पैंतीस साल है। अब उसके बाद में देखिए सबसे छोटा पूछा गया है पैंतीस साल का है, तो तीसरा व्यक्ति सबसे छोटा हो गया। तो पहला व्यक्ति देखिए ये सबसे बुजुर्ग हो गया, दूसरा व्यक्ति फिर उसके बाद फिर यम की आयु लगभग अड़तीस साल की हो जाएगी। उसके बाद ये जो आर बचते हैं इनकी आयु क्या हो जाएगी, पैंतीस साल हो जाएगी। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर इस प्रश्न के लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। चलिए दसवें नंबर पर आते हैं। दसवें नंबर में पूछा गया कितने व्यक्ति पी से बड़े हैं, फिर यही डायग्राम बना लीजिए, सॉल्व कर लीजिए, है ना। देखिए एम का पति टी है और ये आर है, आर पिताजी है पी और क्यू के, है ना, आर पिताजी हैं पी और क्यू के। अब देखिए कितने व्यक्ति पी से बड़े हैं, तो पी से देखिए एक व्यक्ति, कलर हम चेंज करके दिखाते हैं, देखिए एक व्यक्ति ये बड़े हो जाएंगे, एक व्यक्ति ये बड़े हो जाएंगे दो, एक व्यक्ति बड़े हो जाएंगे ये तीन, एक व्यक्ति ये बड़े हो जाएंगे चार, एक व्यक्ति बड़े ये हो जाएंगे पांच। अब देखिए क्वेश्चन में जो डाटा कह रहा था, अगर हम Question Paper के हिसाब से देखें तो उसमें कहा गया था पी जो है क्यू से भी बड़ा है, है लेकिन टी से छोटा है, इतना बात आपको ध्यान में है ना। पी जो है क्यू से बड़ा है लेकिन टी से छोटा है, तो एक व्यक्ति क्यू से भी बड़ा हो जाएगा। तो अब ये गोला गिनिए, एक दो तीन चार पांच छह, मतलब कि छह व्यक्ति हैं जो कि पी से बड़े हैं, है ना, छह व्यक्ति हैं जो कि पी से बड़े हैं, है ना। तो यहां पे ऑप्शन ए हो जाएगा छह व्यक्ति, है ना भाई। देखिए अब यहाँ पे जो क्वेश्चन कहा गया था कि P जो है Q से बड़ा है लेकिन T से छोटा है, तो T से छोटा है मैंने आपको बता ही दिया। चलिए आते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न देखिएगा, ग्यारह नंबर का क्वेश्चन पूछा गया, परिवार के सबसे बुजुर्ग व्यक्ति की संभावित आयु क्या है। तो इनकी संभावित आयु जो है या तो अस्सी वर्ष है या तो चौहत्तर वर्ष है। Right option option number D इस प्रश्न के लिए हो जाएगा। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न देखिएगा, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व आप सभी साथियों के स्क्रीन पर है। प्रश्न संख्या बारह देखिए आपसे क्या पूछ रहा है। यहां पे देखिए, यदि किसी कूट भाषा में सिंबल को N Z T M P C लिखा जाता है तो उस कूट भाषा में नंबर को क्या लिखा जाएगा। बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। इसमें क्या किया गया है कि प्लस वन को जोड़ दिया गया है। सिंबल में देखिए छह लेटर्स हैं, छह लेटर्स को आप लोग क्या करिए तीन तीन के जोड़े में लिख दीजिए। देखिए मैंने लिख दिया है। अब उसमें देखिए इस तरह से सॉल्व किया गया है, इस तरह से यहां भी वही पैटर्न लगाया गया है। देखिए स्क्रीन पर यहां पे देखिए एम को एक बढ़ा करके लिखा गया एन, वाई को बढ़ा करके लिखा गया जेड, एस को बढ़ा करके लिखा गया टी, बी को बढ़ा करके यहां पर लिखा गया सी, यहां पे एल को बढ़ा करके लिखा गया एम और ओ को बढ़ा करके लिखा गया पी। तो देखिए सिंबल को N Z T M P C, symbol को N Z T M P C ये लिखा गया। अब इसी तरह से नंबर का भी सॉल्व कर लीजिए, इसमें भी छह लेटर्स हैं तो इसको भी अलग अलग लिखिए N U M B E R. अब देखिए क्या करिए, एम का एक बढ़ाइए लिखिए एन, एन का एक बढ़ाइए लिखिए ओ, यू का एक बढ़ाइए लिखिए वी, बी का एक बढ़ाइए लिखिए सी, आर का एक बढ़ाइए लिखिए एस, ई का एक बढ़ाइए लिखिए एफ। तो N V O S F C option A दिख रहा है, यही ऑप्शन आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए भाई आते हैं अगले प्रश्न पर। तेरह नंबर का क्वेश्चन आप सभी साथियों के स्क्रीन पर है। एक निश्चित कूट भाषा में कंप्यूटर को R E T U P M O C लिखा है तो उस कूट भाषा में डेसीफर को किस प्रकार से लिखा जाएगा? तो कंप्यूटर में यदि आप लोग ध्यान से देखिए तो सब उल्टा किया गया है, बस केवल ये जो तीसरा और चौथा लेटर है इसको आपस में चेंज कर दिया गया है, है ना। तो अब चलिए डेसीफर को लिखना स्टार्ट करते हैं। तो पहले लिखेंगे आर, उसके बाद में लिखेंगे ई। अब तीसरा लेटर और चौथा लेटर है तो इसमें देखिए यू को बाद में लिखा, टी को पहले लिखा, तो इसमें हम क्या करेंगे, पी को पहले लिख देंगे और एच को बाद में लिख देंगे, और बाद में देखिए I C E D, I C E D, इस तरह से इसको कोड में लगा देंगे। तो आप देखिए इस प्रश्न के हिसाब से राइट आंसर क्या होगा, R E P H I C E D, R E P H I C E D, यही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अरे देखिए चेंज क्या किया गया, टी और यू को हटाया गया, तो यहां पे हमने क्या किया, एच और पी को चेंज कर दिया। उम्मीद करते हैं समझ में आ गया होगा। चलिए आते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न देखिएगा 14 नंबर का क्वेश्चन, वेन आरेख प्रश्न का चित्र दिखाइए जो हरियाणा, भारत और एशिया के बीच सबसे अच्छे संबंध को दर्शाता है। तो सबसे पहले बनाइए एशिया। एशिया के अंतर्गत कौन स्थित है? एशिया में पूरा भारत आता है और पूरे भारत में देखिए सबसे पहले अगर क्वेश्चन के हिसाब से तो हरियाणा भारत के अंदर आ जाता है। फिर से समझिए, सबसे बड़ा है भाई एशिया, एशिया में आया भारत और भारत में आया हरियाणा। तो कुछ इस प्रकार से वेन आरेख बनेगा। विकल्प में आप सभी का सी बनाया गया है तो सी वाला आंसर आप सभी का करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए इसी तरह से पंद्रह नंबर का क्वेश्चन भी है। इसमें कहा गया निम्नलिखित में से कौन सा चित्र गांव, जिला एवं राज्य को दर्शाता है? तो राज्य के अंतर्गत आता है जिला, है ना, और पूरा का पूरा गांव किसमें आ जाता है, जिले में आ जाता है। तो इस प्रकार का बनेगा। तो देखिए डी विकल्प में बनाया गया है, ऑप्शन डी यहां पर इस प्रश्न के लिए करेक्ट आंसर होगा। चलिए 16 नंबर के क्वेश्चन पर आते हैं। 16 नंबर का क्वेश्चन आप सभी साथियों के स्क्रीन पर है। अब देखिए इस प्रकार के कम से कम चार पांच क्वेश्चन इस Question Paper में पूछे गए हैं। देखिए ये रैंकिंग ऑर्डर है, क्रम व्यवस्था है, या कह लीजिए सीटिंग अरेंजमेंट का क्वेश्चन है। बहुत ही आसान होता है, बस केवल आप एक बार डायग्राम बना लीजिए। देखिए कहा गया छह मित्र हैं जिनके नाम A B C D E और एफ है, केंद्र की ओर एक वृत्त में बैठे हैं। इसका मतलब कि हमको सबसे पहले एक वृत्त का निर्माण करना है और इसमें छह व्यक्तियों के बैठने की व्यवस्था कर देनी है। देखिए दो व्यक्ति आमने सामने, केंद्र की ओर मुख का मतलब कि सबका चेहरा इस तरफ है, सेंटर की तरफ, ये जो डॉट है इसी की तरफ सबका चेहरा है, है ना। चलिए तो देखिए छह व्यक्तियों के बैठने की व्यवस्था करिए, दो व्यक्ति बैठे, दो चार व्यक्ति बैठे और दो छह व्यक्ति बैठ गए। देखिए छह व्यक्ति बैठ गए यहाँ पे।
अब कैसे किसको बैठाना है इसको सुनिएगा। कहा गया है ई बैठा है डी के बाईं ओर, ई बैठा है डी के बाईं ओर, तो डी के बाईं ओर ई यानी कि चलिए अगर हम डी यहाँ बैठा देते हैं तो डी के बाईं ओर ई यहाँ बैठा हुआ है। इतनी बात क्लियर हो गई। उसके बाद कहा गया सी की सीट है ए और बी के बीच में, ए और बी के बीच में सी की सीट है, तो सबसे पहले यहाँ लिखिए ए, यहाँ लिखिए बी और तब यहाँ भी सी की सीट आ जाएगी। देखिए समझ में आ गया ना, देखिए सी बीचों बीच में बैठा है ए और बी के। उसके बाद कहा गया एफ जो है ई और ए के बीच में बैठा है, ई और ए के बीच में बैठा है एफ, है ना। अब देखिए सारे के सारे लोग यहाँ पर बैठ गए हैं। अब क्वेश्चन पूछा है सी के ठीक दाएँ ओर कौन बैठा है, सी के ठीक दाएँ ओर, तो देखिए इनका दहिना ये होगा और इनका बायां ये होगा, तो सी के ठीक दाएँ ओर यानी ए बैठा हुआ है। राइट आंसर इस प्रश्न के लिए ऑप्शन नंबर आप सभी का ए वाला करेक्ट हो जाएगा, ए बैठा हुआ है। चलिए अब आते हैं फिर वही प्रश्न सॉल्व करते हैं। दूसरा डाटा दिया गया है सत्रह नंबर का क्वेश्चन देखिएगा। पी क्यू आर एस और टी एक वृत्ताकार मेज के चारों ओर बैठे हैं, है ना। तो आप लोग बताइए जब वृत्ताकार मेज के चारों ओर व्यक्ति बैठते हैं तो सबका चेहरा आमने सामने होता है कि नहीं होता है? कुर्सी कोई उल्टा करके तो बैठता नहीं है। तो एक बात तो समझ में आ गई कि केंद्र की ओर ही मुंह करके कितने पांचों लोग यहाँ पे बैठेंगे, तो दो लोग बैठ गए, दो चार लोग बैठ गए, एक पांच लोग बैठ गए, पांच लोगों को हमने यहां बिठा दिया। अब क्वेश्चन के हिसाब से बैठाना है। क्वेश्चन कह रहा है कि आर पी के दाईं ओर और एस के बाईं ओर से दूसरे स्थान पे है। आर जो है, कह रहा आर जो है ये पी के दाईं ओर है, पी के दाईं ओर, पी का दाहिना देखो इधर हो गया, पी के दाईं ओर है और एस के बाईं ओर से दूसरे स्थान पर है, तो एस होगा, एस का बायां ये होगा, तो एक, एक स्थान और दो स्थान, तो देखो दूसरे स्थान पे बैठ गया है। उसके बाद में कहा गया टी पी और एस के बीच में नहीं है, टी जो है वो पी और एस के बीच में नहीं, मतलब कि यहां पर टी नहीं आएगा तो टी यहां पर आ जाएगा। अब लास्ट में कौन बचता है, तो भैया क्यू बचता है, तो क्यू को ला करके यहां बैठा दीजिए। क्वेश्चन पूछ रहा है आर के बाएं से दूसरे स्थान पे कौन है, आर का बायां ये होगा माने इधर होगा, तो पहले स्थान पे पी बैठा और दूसरे स्थान पे क्यू बैठा है। राइट आंसर इस प्रश्न के लिए ऑप्शन नंबर आपका ए करेक्ट हो जाएगा, यहां पे क्यू बैठा हुआ है, है ना। ऑप्शन ए इस प्रश्न के लिए करेक्ट आंसर होगा। चलिए अगले प्रश्नों की तरफ चलते हैं। अठारह नंबर का क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, ए बी सी डी ई और एफ एक वृत्ताकार मेज के चारों ओर बैठे हैं, ए ई और एफ के बीच में है। देखिए वृत्ताकार मेज के चारों ओर बैठे हैं, तो आपको मैंने पिछले क्वेश्चन में बताया कि जब लोग गोल मेज के चारों तरफ बैठते हैं तो उनका चेहरा आमने सामने के तरफ ही होता है, कोई भी व्यक्ति उल्टा कुर्सी करके नहीं बैठता है, है ना। तो देखिए एक सर्किल यहाँ पे आप लोग बना लीजिएगा, यहाँ पे कितने लोग हैं, एक दो तीन चार पांच छह, मतलब छह लोगों को व्यवस्था देना है। तो देखिए दो लोग बैठ गए, दो चार लोग बैठ गए और दो छह लोग बैठ गए। क्वेश्चन कह रहा है ए है वो ई और एफ के बीच में बैठा है, ए जो है, देखिए यहाँ पे भाई साहब कौन है, <clears throat> ए है, ये किसके किसके बीच में बैठा है, ई और एफ के बीच में बैठा है। चलिए हमने ए को बैठा दिया, इस तरह से ई और एफ भी बैठ गए। अब कह रहा है कि ई जो है ये डी के विपरीत है, तो डी के विपरीत है ई या ई के विपरीत डी है, तो ठीक उल्टा, तो ठीक उल्टा यहाँ पे डी बैठा दीजिए। अब आगे कह रहा है कि सी ई के पड़ोसी स्थानों में से किसी एक में भी नहीं है। जो सी बैठा है उसको जो है ई से दुश्मनी हो गई है और वो ई के पास कहीं भी नहीं बैठा है। तो सी का देखिएगा कलर चेंज करके यहाँ पे ई यहाँ बैठा हुआ है, इसका पड़ोसी स्थान एक तो ये हो गया और एक पड़ोसी स्थान ये हो गया, तो मतलब ये तो यहाँ पे सी नहीं है, तो सी यहाँ भी नहीं होगा। तो सी को आइए कहाँ बैठाइए, यहाँ बैठा दिए डी के बगल में, डी सी बैठ गए। अब क्वेश्चन पूछ रहा है कि बी के विपरीत कौन है, लेकिन एक जगह बच गई, तो यहाँ पे किसको बैठाना चाहिए। देखिए ए हो गए, ई हो गए, एफ हो गए, डी हो गए, सी हो गए, बच रहे हैं बी, बी को बैठा दीजिए और बी के विपरीत कौन है, तो बी के ठीक विपरीत उल्टा कौन बैठा, एफ बैठा है। Right answer option number C इस प्रश्न के लिए हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। आशा करते हैं प्रश्न समझ में आ गया होगा। अगर क्वेश्चन समझ में नहीं आया तो आप लोग क्या करिए, छह दोस्त एक साथ गोल मेज पर बैठ जाइए और क्वेश्चन के हिसाब से बैठिए, तो बिल्कुल आपको प्रैक्टिकली समझ में आ जाएगा। उन्नीस नंबर का क्वेश्चन देखिए, बिल्कुल उसी तरह का है। छह व्यक्ति A B C D E और एफ एक वृत्त में खड़े हैं। अब की देखिए बैठे नहीं है, आपकी खड़े हैं, लेकिन केंद्र की ओर ही मुंह करके खड़ा होंगे। उसके बाद में देखिए डाटा दिया है इस प्रकार से, बी जो है डी और सी के बीच में है। तो सबसे पहले चलिए हम सर्किल बना लेते हैं, इसमें छह व्यक्तियों को खड़ा करते हैं, एक और दो व्यक्ति, दो चार व्यक्ति और दो छह व्यक्ति। ये छह के छह लोग बैठ गए। अब देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है कि बी डी और सी के बीच में है। बी जो है यहाँ बी बैठा ये, और ये किसके किसके बीच में है, सी और डी के बीच में है। देखिए भाई तीन लोगों को हमने बैठा दिया। आगे कहा गया ए जो है ई और सी के बीच में है, ए कहां पर है, ई और सी के बीच में है, तो ई यहां बैठा दीजिए, ए यहां बैठा दीजिए। देखिए ई और सी के बीच में क्या बैठ गया, ए बैठ गया। उसके बाद क्वेश्चन पूछा एफ जो है डी के दाईं ओर है, डी का दाहिना ऊपर होगा और बायां जो है नीचे होगा, और डी बैठा, एफ बैठा कहां है, डी के दाईं ओर बैठा है, तो यहां पे एफ बैठा दीजिए। देखिए एफ बैठ गए। अब यहां पे चारों लोग बैठ गए, A B C D E और एफ, सभी के सभी जितने व्यक्ति थे सबके सब बैठ गए। अब क्वेश्चन पूछा ए और एफ के बीच में कौन है, यहां देखिए ए है, यहां देखिए एफ है, और बीच में कौन बैठा है, तो ये ई बैठे हुए हैं। राइट आंसर इस प्रश्न के लिए ऑप्शन नंबर आप सभी का डी हो जाएगा। बिल्कुल मजेदार सा क्वेश्चन होता है इस प्रकार का प्रश्न। चलिए आते हैं अगले प्रश्न पर। 20 नंबर का क्वेश्चन आप सभी साथियों के स्क्रीन पर है। क्वेश्चन नंबर 20 देखिएगा, छह व्यक्ति A B C D E और एफ केंद्र की ओर एक वृत्ताकार सीमा में खड़े हैं। यहां भी आपको एक सर्किल बनाना होगा। चलिए सर्किल बना लिए, और कितने व्यक्ति खड़े हैं भैया, तो छह व्यक्ति खड़े हैं, तो एक और दो व्यक्ति खड़े हो गए, दो चार व्यक्ति खड़े हो गए और दो छह व्यक्ति खड़े हो गए। अब प्रश्नानुसार इनको खड़ा करना है।
चलिए, कह रहा है बी जो है एफ और सी के बीच में है, ये जो बी है ये एफ और सी के बीच में है। तो यहाँ पे अगर हम बी बना दें और एफ और सी के बीच में है तो एफ कर दीजिए और सी कर दीजिए, देखिए बीच में आ गया बी, है ना। अब आगे कहा गया ए जो है ई और डी के बीच में है, ए कहाँ बैठल है, ए और डी के बीच में, ए यहाँ है, ई यहाँ है और डी यहाँ है। तो देखिए ए ई और डी के बीच में ए बैठल है, ए बैठ गया। अब आप लोग यहाँ पे गोले में देख पा रहे हैं, सर्किल में देख पा रहे हैं कि A B C D E F सबके सभी छह के छह लोग बैठ गए हैं। अब क्वेश्चन पूछ रहा है क्या कि एक बार क्वेश्चन और पूछा, एफ जो है डी के बाईं ओर है, एफ कहाँ है, डी के बाईं ओर है, तो देखिए ठीक तो है, डी का बायां नीचे और दहिना ऊपर, तो एफ जो है डी के बाएं है, ठीक बात है। अब क्वेश्चन कह रहा है ए और एफ के बीच में कौन बैठा है, तो देखिए भाई क्वेश्चन कलर चेंज करके दिखा रहे हैं, ए यहां बैठल है और एफ यहां बैठल है और दोनों के बीच में कौन बैठा है, तो डी बैठा है। डी आपका यहां पर राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी का करेक्ट आंसर हो जाएगा, है ना। यहाँ पे खड़ा है पूछा था तो ये बीच में डी खड़ा है, है ना। लेकिन देखिए क्वेश्चन में किस तरह से दोगलापन किए हैं, पहले तो खड़ा कर दिए थे बेचारों को, बाद में बैठा पूछ रहे हैं, तो क्वेश्चन बनाने वाले का भी दिमाग पता नहीं कहां पर चला गया था। चलिए अब वो अब उन सारे प्रश्नों को छोड़िए, अब अगले प्रश्नों की तरफ चलिए। इक्कीस नंबर का प्रश्न आप सभी के स्क्रीन पर है। अब मिसिंग नंबर को आपको फाइंड आउट करना है, लुप्त संख्या को ज्ञात करना है। तो ये देखिए बना है भाई स्टार, इसमें यहाँ पे क्वेश्चन मार्क लगा है, कैसे सॉल्व होगा आइए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो देखिए सात का गुणा दो से किया गया चौदह और प्लस दो जोड़ दिया गया, कितना हो गया सोलह। सोलह का गुणा कर दिया गया दो से बत्तीस हो गया और बत्तीस में प्लस दो जोड़ दिया गया, बत्तीस का गुणा दो जोड़ दिया गया तो बत्तीस दो चौंतीस हो गया। चौंतीस का गुणा दो बार करेंगे तो आएगा अड़सठ और अड़सठ में जब जब आप लोग दो जोड़ने का प्रयास करेंगे तो आपको उत्तर मिलेगा सत्तर। सत्तर का गुणा दो से करिए तो सत्तर दूना एक सौ चालीस और प्लस दो जोड़ दिया गया है तो एक सौ बयालीस आ गया है। एक सौ बयालीस दूना होता है दो सौ चौरासी और दो सौ चौरासी में जब प्लस टू करेंगे तो दो सौ छियासी आएगा, मतलब कि दो से गुणा करके और दो जोड़ दिया गया है तो यहाँ पे चौंतीस दूना हो जाएगा अड़सठ और अड़सठ दुई होता है सत्तर। सत्तर यहां पर इस प्रश्न के लिए राइट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर सी लगा दीजिएगा। चलिए भाई आते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न देखिएगा 22 नंबर का क्वेश्चन आसान ही था, निम्नलिखित में लुप्त संख्या ज्ञात करिए। तो देखिए तीन तिरिक्का होता है नौ और चार चौका होता है सोलह और सोलह और नौ जोड़ दीजिए हो जाएगा पच्चीस। किसका वर्ग है भाई, पांच का वर्ग है। तो यहाँ पे एक बात आपको समझ में आ गया। अब देखिए पांच का गुणा करिए पांच से तो पचवम होता है पच्चीस और बारह बरहियम होता है कितना, एक सौ चौवालीस होता है।
है ना। अब बारह बरहियम एक सौ चौवालीस और पचौम पच्चीस, एक सौ चौवालीस और पच्चीस को जोड़ेंगे तो कितना आएगा, एक सौ उनहत्तर आ जाएगा। जोड़ के देख लीजिए एक बार, तो एक सौ उनहत्तर आएगा और एक सौ उनहत्तर किसका वर्ग है, तो भाई ये तेरह का वर्ग है, ठीक है। तो आकृति दो भी आपको समझ में आ गई। अब आकृति तीन में देखिए क्वेश्चन मार्क की जगह पे आपको फिल करना है, तो पंद्रह पंद्रह कितना होता है, दो सौ पच्चीस होता है, और आठ अठाई कितना होता है, चौसठ होता है। पांच चार नौ जोड़िए, नौ हो गया, छह दो आठ जोड़िए और दो हो गया दो सौ नवासी। अब दो सौ नवासी किसका वर्ग करने पर प्राप्त होता है, तो सत्रह सत्रह दो सौ नवासी होता है। और यहाँ पे देखिए हम आठ का वर्ग किए थे, राइट आंसर इस प्रश्न के लिए हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, आठ आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए तीव्रता से आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न पर चलते हैं। तेईस नंबर का क्वेश्चन स्क्रीन पर, निम्नलिखित में लुप्त संख्या ज्ञात करिए। तो देखिए सात दुनाए चौदह और पंद्रह दुनाए तीस हो गया, तो सात नवा तिरसठ हुआ और नौ पंद्रह कितना हो जाएगा, एक सौ पैंतीस हो जाएगा। राइट आंसर ऑप्शन सी होगा। अगला प्रश्न पर आते हैं, चौबीस नंबर का प्रश्न देखिएगा, ट्वेंटी फोर नंबर का, निम्नलिखित में लुप्त संख्या ज्ञात करिए। देखिए एक का क्या किया गया, घन किया गया, एक घटा दिया गया, आया शून्य। उसके बाद में दो का घन किया गया, दो दूनी चार, दूनी आठ में से एक घटाया, आ गया सात, देखिए आ गया सात। अब चलिए तीन का करिए तो तीन त्रिक का नौ त्रिक सत्ताईस में से एक घटाइए, देखिए आ गया छब्बीस। अब चलिए चार का करिए तो चार चौक को सोलह, सोलह चौक को चौसठ, चौसठ में से एक घटा दीजिए जैसे और सब में घटाया गया है तो तिरसठ आएगा। विकल्प संख्या डी यहां पर इस प्रश्न के लिए करेक्ट आंसर था, राइट आंसर था। चलिए चलते हैं अगले प्रश्नों की तरफ। अगला प्रश्न देखिए पच्चीस नंबर का क्वेश्चन है, निम्नलिखित में लुप्त अक्षर ज्ञात करिए। तो इसमें देखिए ऐसे ऐसे क्या किया गया है, रो वाइज जोड़ दिया गया और जोड़ने पर जो स्थान आया है अल्फाबेट का वही अल्फाबेट रख दिया गया है। एफ की वैल्यू छह है, आई की वैल्यू नौ है, नौ छह पंद्रह होता है और पंद्रह नंबर पे ओ आता है, इसलिए यहाँ पे ओ रखा गया है। चलिए ए की वैल्यू एक होती है, जे की वैल्यू दस होती है, दस या ग्यारह और ग्यारहवें स्थान पे के आता है, इसलिए के रख दिया गया। अब आइए ई पर चर्चा करें, ई की वैल्यू होती है पांच और एम की वैल्यू होती है तेरह, तेरह और पांच अट्ठारह, अट्ठारह नंबर पे आर आता है, आर आप सभी का यहां पर इस प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिएगा छब्बीस नंबर का, छब्बीस नंबर का क्वेश्चन स्क्रीन पर, सभी खिड़कियां दरवाजे हैं, कोई दरवाजा दीवार नहीं है। निष्कर्ष कह रहा है कुछ खिड़कियां दीवारें हैं, देखिए सभी खिड़कियां दीवार दरवाजे हैं और कुछ खिड़कियां दीवारें हैं, निष्कर्ष ये कहा गया। और उसके बाद कहा गया कोई दरवाजा दीवार नहीं है, कोई दीवार एक दरवाजा नहीं है। अब ऐसे समझिए भाई, जब सभी खिड़कियों को दरवाजा कह दिया गया तो कोई भी खिड़की ऐसी नहीं बचेगी जो कि दीवार होगी, इसलिए निष्कर्ष एक आपका गलत हो गया। अगला देखिए, कोई दरवाजा दीवार नहीं है, साफ साफ कहा गया।
कि जितने भी दरवाजे हैं उनको दीवार नहीं कहा गया। अब निष्कर्ष देखिए, कोई दीवार एक दरवाजा नहीं है। हाँ सही बात है भाई, जब कोई दरवाजा दीवार नहीं है तो कोई भी दीवार एक दरवाजा नहीं होगा। विकल्प आप सभी का ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, केवल निष्कर्ष दो यहां पर सही है। चलिए अगले प्रश्न पर आते हैं। अगला प्रश्न देखिएगा सत्ताईस नंबर का क्वेश्चन, सभी कप किताबें हैं, सभी किताबें शर्ट है। निष्कर्ष कहा गया कुछ कप शर्ट नहीं है और कुछ शर्ट कप है। अब यहां पे देखिए दो दो आंसर आ रहा है, बायजूस वगैरह पे देखने पे पता चल रहा है तो डी बता रहे हैं, लेकिन मेरे हिसाब से इस प्रश्न का ऑप्शन बी करेक्ट होगा, केवल दो निष्कर्ष सही है। देखिए जब सभी किताबों को, जब सभी कपों को किताब कह दिया गया तो उसमें से कोई कप ऐसा बचेगा ही नहीं जिसको आप शर्ट कहेंगे, और सभी किताबें शर्ट हैं तो कुछ शर्ट कप है, ये आप कह सकते हैं, है ना। चलिए आते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न देखिएगा 28 नंबर का फिगर कंप्लीशन का क्वेश्चन है। नीचे चार विकल्प दिए गए हैं जिनमें से एक आकृति को पूर्ण करता है, तो कौन आकृति को बनाएगा भाई? देखिएगा इस तरह से आकृति बनेगी और यहाँ पे दो लाइन आपको खींचना पड़ेगा। यहाँ पे ऑप्शन ए आप सभी का करेक्ट आंसर हो जाएगा, विकल्प संख्या ए इस प्रश्न के लिए राइट आंसर होगा। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पर साथी। अगला प्रश्न देखिएगा उनतीस नंबर का क्वेश्चन है, नीचे दिए गए उत्तर चित्र में से वह कौन सही आकृति चुनिए जो इस प्रक्रिया को पूरा करेगी। तो देखिए ऐसे ही बनेगा ना। देखिए जब जूनियर में हम लोग पढ़ते थे प्राइमरी में तो वहां पे साड़ी का किनारा अक्सर बनवाया जाता था, तो देखिए साड़ी का किनारा ही तो बनाना है। तो इसमें देखिए इस प्रश्न के हिसाब से देखिए अगर आप ध्यान से देखें तो बी और सी दोनों बराबर दिख रहा है, लेकिन लंबाई थोड़ा सा सी का ज्यादा है, यहां भी देखिए लंबाई ज्यादा है, तो विकल्प सी यहां पर इस प्रश्न के लिए करेक्ट आंसर हो रहा है। सी वाला ज्यादा स्पष्ट रूप से दिखाई दे रहा है। चलिए भाई आते हैं अगले प्रश्न पर। तीस नंबर का प्रश्न आप सभी साथियों के स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर थर्टी, दिए गए उत्तर चित्र में से वह सही आकृति चुनिए जो, जो इस प्रक्रिया को पूरा करेगी। इसमें देखिए आंख का डायरेक्शन इधर है, इसमें आंख का डायरेक्शन इधर है, इसमें आंख का डायरेक्शन इधर होगा और इसमें आंख का डायरेक्शन इधर होगा, ठीक है, यानी चारों तरफ रोटेट कर रहा है। तो इसमें इधर वाली आंख चुनिए, तो ऑप्शन ए में दिया है, ऑप्शन ए यहां पर आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा, चित्र ए आपका सही है। चलिए आते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न देखिएगा इकतीस नंबर का, उत्तर आरेखों से श्रृंखला को पूरा करने वाले प्रश्न चिन्ह का उत्तर दीजिए। तो देखिए दो भुजा है द्विभुज हो गया, तीन भुजा है त्रिभुज हो गया, चार भुजा है तो चतुर्भुज हो गया, तो पांच भुजा वाला क्या हो जाएगा, उत्तरवा आपका करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी यहां पर इस प्रश्न के लिए करेक्ट आंसर होगा। चित्र दो आपका सही है, पेंटागन आपका यहां पर लगेगा। चलिए आएंगे अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न देखिए, उत्तर आरेखों से श्रृंखला को पूरा करने वाले प्रश्न चिन्ह का उत्तर ज्ञात करिए। तो एक बार इस डायरेक्शन में है सिंगल, फिर इस डायरेक्शन में डबल, तो इस डायरेक्शन में क्या करिए तीन कर दीजिए, और इस डायरेक्शन में क्या है चार किया गया है। ऑप्शन नंबर ए यहां पर इस प्रश्न के लिए करेक्ट आंसर है। विकल्प आप सभी का ए वाला करेक्ट है, चित्र एक पुष्टि करता है। चलिए आते हैं अगले प्रश्न पर।
अगला प्रश्न देखिएगा, तैंतीस नंबर का क्वेश्चन, उस उत्तर चित्र का पता लगाइए जिसमें प्रश्न चित्र छपा है। तो प्रश्न चित्र हाई है और यहाँ पे देखिए ऐसे ही बनेगा, देखिए यही बन रहा है, तो डी वाला आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर है, इसलिए डी पर आप लोग क्या करेंगे, टिक करेंगे। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न के लिए राइट आंसर होगा। चलिए अगले प्रश्न पर आते हैं। अगला प्रश्न देखिएगा, इस पर भाई बहुत ज्यादा जो है रिसर्च नहीं किया जा सका है। एक घन को सभी चेहरों पर नीले रंग से रंगा जाता है, लेकिन इसका उत्तर जो है भाई देखने पर पता चल रहा है कि सत्ताईस होगा। सत्ताईस आपका इस प्रश्न के लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए क्वेश्चन देख लीजिए, संभावना है कि यही क्वेश्चन सेम टू सेम आ जाए। अगला प्रश्न देखिएगा पैंतीस नंबर का, कई व्यावसायिक कार्यालय दो आठ मंजिलों वाली इमारतों में स्थित है। तो सबसे पहली बात देखिए, अगर कॉमर्शियल ऑफिस है तो उसकी सभी मंजिलों में लिफ्ट होगा, इतना बात याद रखिएगा, क्योंकि भाई भाग दौड़ इतना जल्दी होता है ऑफिस पहुंचने का, और कॉमर्शियल में अक्सर लिफ्ट पाया जाता है। यदि आप किसी होटल में जाइए तो वहां लिफ्ट पहली ही मंजिल से मिल जाएगा, कहीं अस्पताल में जाइए तो वहां भी लिफ्ट पहली मंजिल से मिल जाएगा, इतना बात को ध्यान रखिए। अब आगे देखिए, यदि किसी इमारत में तीन से अधिक मंजिल है तो निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य होना चाहिए। ये डिसीजन मेकिंग Reasoning पर आधारित है। तो दूसरी मंजिल में लिफ्ट नहीं है तो मैंने आपको कहा था कि शुरू से ही मिल जाता है, तो ये गलत हो जाएगा। सातवीं मंजिल में लिफ्ट है तो ये सही तो है लेकिन उतना सही नहीं है। और ऑप्शंस देख लीजिए, केवल तीसरी मंजिल के ऊपर की मंजिलों में लिफ्ट है तो ये गलत बात है। अब चौथा ऑप्शन देखिए, चौथा ऑप्शन कहा गया है कि सभी मंजिलों तक लिफ्ट द्वारा पहुंचा जा सकता है, यही आपका राइट होगा। अगर आप भी देख करके यही टिक कर देते, चौथा नहीं देखते, तब आपका गलत हो जाता। चारों ऑप्शन पढ़िए, जिसमें सबसे सुटेबल जो है उस पर टिक करिए, ऑप्शन डी आपका करेक्ट होगा। चलिए ले चलते हैं अगले प्रश्न पर, 36 नंबर का प्रश्न देखिए। कुछ पुरुष निश्चित रूप से बुद्धिमान है, अन्य निश्चित रूप से बुद्धिमान नहीं है, लेकिन मध्यवर्ती पुरुषों में हमें कहना चाहिए। देखिए कुछ पुरुष बुद्धिमान है और कुछ पुरुष बुद्धिमान नहीं है। अब मध्यवर्ती पुरुषों में, ये मध्यवर्ती पुरुषों में हमें कहना चाहिए बुद्धिमान, इनको भाई बुद्धिमान कहना चाहिए, लेकिन यहाँ बुद्धिमान नहीं है, यहाँ बुद्धिमान है। आगे देखिए, हाँ मुझे लगता है इसलिए या नहीं, मुझे उसे बुद्धिमान कहने के लिए इच्छुक नहीं होना चाहिए। अब इसमें देखिए हाँ और ना में कह रहा है एक बार लेखक, तो देखिए भाई चारों ऑप्शंस में से दो दो ऑप्शन सही लग रहे हैं, ए भी सही लग रहा है और ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी भी सही लग रहा है। लेकिन सबसे सटीक भाई यही है कि किसी को बुद्धिमान कहना या ना कहना किसी की बुद्धि पर निर्भर करता है। मान लीजिए ये व्यक्ति पी है, ये व्यक्ति क्यू है, ये अपने दिमाग से इस व्यक्ति के अंदर ऐसा क्या चीज देख लिया कि इसको बुद्धिमान कहने लगा, जबकि ये जो जेड है ये इस व्यक्ति के अंदर क्या देख लिया कि उसको बेवकूफ कहने लगा, है ना। तो वो बुद्धि पर निर्भर करता है कि आप किसको बुद्धिमान कहेंगे किसको नहीं कहेंगे। चलिए अगले प्रश्न पर आते हैं। सैंतीस नंबर का क्वेश्चन देखिए, प्रति 700 निवासियों पर एक डॉक्टर है, तो लिखिए एक बटे सात सौ, सात सौ लोगों पर एक डॉक्टर है। इसके बाद देखिए 16 वार्ड है जिनमें प्रत्येक वार्ड में वार्डों की संख्या के बराबर डॉक्टर है। प्रश्न आपसे पूछता है इस शहर में कितने डॉक्टर प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो पहले कथन से चलिए पता लगाते हैं कितने डॉक्टर। तो देखिए 700 निवासी पर एक है, तो जो रेजिडेंस होगा, जितना निवास होगा मतलब जितने मोहल्ले होंगे तो मोहल्लों की संख्या मान लेते हैं एन, यहाँ पे मोहल्लों की संख्या दी नहीं गई है इसलिए इस विकल्प से नहीं लगाया जा सकता। अब आइए दूसरे विकल्प से देखते हैं। तो दूसरा विकल्प है 16 वार्ड है, तो 16 वार्ड है और प्रत्येक वार्ड में वार्डों की संख्या के बराबर, वार्डों की संख्या कितनी है और एक वार्ड में वार्डों की संख्या बराबर कहा गया, मतलब कि एक वार्ड में सोलह डॉक्टर और सोलह डॉक्टर हाई है, सोलह वार्ड है और सोलह सोलह डॉक्टर एक एक वार्ड में है, तो सोलह सोलह कितना होता है, दो सौ छप्पन होता है। कहने का मतलब दो सौ छप्पन डॉक्टर प्रैक्टिस कर रहे हैं, इस बात की जानकारी हम विकल्प बी से लगा पा रहे हैं, इसलिए केवल दो पर्याप्त है और पहला पर्याप्त नहीं है। अड़तीस नंबर का कथन देखिएगा, साहिल ने अगले ही दिन अपना जन्मदिन मनाया जिस दिन अरुण ने अपना जन्मदिन मनाया, यह अपर्याप्त है। दूसरा देखिए, साहिल का, साहिल की बहन का जन्म सप्ताह के तीसरे दिन और साहिल के जन्म के दो दिन बाद हुआ था। तो मान लीजिए साहिल का जन्म रविवार को हुआ तो सोमवार मंगलवार के बाद बुधवार, तो सप्ताह का तीसरा दिन देखिए बुधवार, तो इससे स्पष्ट हो रहा है, इसलिए इस प्रश्न के लिए राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, केवल दो पर्याप्त है जबकि एक पर्याप्त नहीं है। चलिए भाई चलते हैं अगले प्रश्न पर। उनतालीस नंबर का क्वेश्चन है, तस्वीर में आदमी तान्या के दादा का इकलौता बेटा है। ये है तान्या और ये आदमी है और तान्या के दादा का, तो ये तान्या के दादा हो जाएंगे। फिर से देखिएगा, यहां पे देखिए ये तान्या है और ये तस्वीर में आदमी है और तान्या के दादा का इकलौता बेटा, तो तान्या के दादा हो जाएंगे, तो दादा के बेटा हुआ, फिर बेटा को बेटी हुआ, मतलब ये तान्या है और ये आदमी जो है इनका इकलौता बेटा है। तो ये बात स्पष्ट हो गया। आप दूसरे तस्वीर से देखिए, तस्वीर में व्यक्ति का कोई भाई या बहन नहीं है और उसके पिता तान्या के दादा हैं। देखो यहाँ पे भाई बहन कोई है ही नहीं है, यानी दोनों से हमको पता चल रहा है, इसलिए विकल्प बी इस प्रश्न के लिए, विकल्प सी इस प्रश्न के लिए करेक्ट होगा, या तो एक या तो दो पर्याप्त है, है ना। चलिए अब जो 40 नंबर का क्वेश्चन है ये शर्तों पर आधारित है। तो सबसे पहले सुनिए, हम आपको शर्तें बता देते हैं। तो यदि कोई व्यक्ति किसी बैंक में वरिष्ठ प्रबंधक क्रेडिट के रूप में चयन चाहता है तो उसके लिए कुछ शर्तें होती हैं। पहली शर्त है भैया, उसका ग्रेजुएशन में 60% कम से कम होना चाहिए किसी भी सब्जेक्ट में। दूसरी शर्त क्या है, पोस्ट एक्सपीरियंस होना चाहिए, वह पहले से किसी बैंक में कम से कम 10 वर्ष से कार्य कर रहा हो। तीसरा शर्त क्या है, उसकी न्यूनतम आयु 30 वर्ष होनी चाहिए और अधिकतम आयु 40 वर्ष होनी चाहिए। चौथा शर्त क्या है, ग्रुप डिस्कशन में उसको कम से कम 40% मार्क मिले और इंटरव्यू में कम से कम 50% मार्क मिले। और मान लीजिए किसी व्यक्ति का ग्रेजुएशन में 60% से कम है, 50 ही प्रतिशत, प्रतिशत है, लेकिन उसने पीजी कर रखा है, तो पीजी के लिए देखिए 60% अगर है और ग्रेजुएशन में 50 है, तब इस स्थिति में मामला कार्यकारी निदेशक के पास भेजा जाता है, यदि इतने शर्तों को पूरा किया कोई व्यक्ति तब। तो 40 नंबर पे देखिए, शोभा गुप्ता ने साक्षात्कार में 50 प्रतिशत हासिल किए तो ये शर्त इनका पूरा हो गया, और समूह चर्चा में 40 प्रतिशत हासिल किए, ये शर्त भी इनका पूरा हो गया। वह पिछले आठ वर्षों से काम कर रही है, ये पूरा नहीं हुआ क्योंकि दस वर्ष मांग रहा है। अब आगे देखिए, प्रबंध क्रेडिट के रूप में काम कर रही है, 60 प्रतिशत अंकों के साथ इन्होंने बीए किया, लेकिन देखिए ग्रेजुएशन इनका 60 प्रतिशत है और बीए की डिग्री पूरा करने के बाद इनका जन्म देखिए क्या है, 12 सितंबर 1978 को हुआ था। तो अगर एज की गणना करेंगे तो इनका उम्र जो है 30 से अधिक ही है, इसलिए ये एज वाले फार्मूला को, क्राइटेरिया को फॉलो करती है, परसेंटेज वाले क्राइटेरिया को फॉलो करती है, बस ये केवल और केवल पोस्ट एक्सपीरियंस को फॉलो नहीं करती है। तो पोस्ट एक्सपीरियंस जब कोई व्यक्ति फॉलो नहीं करता है तो उसका मामला जो है कहां भेज दिया जाता है, कार्यकारी निदेशक के पास भेज दिया जाता है। विकल्प सी यहां पर इस प्रश्न के लिए राइट आंसर होगा। उम्मीद करते हैं प्रश्न समझ में आपको आ गया होगा। चलिए उसी तरह से आप उसी तरह से प्रश्न संख्या इकतालीस भी स्क्रीन पर है। इकतालीस नंबर का क्वेश्चन देखिएगा, प्रकाश गोखले का जन्म 4 अगस्त 1977 को हुआ, तो इन्होंने एज क्राइटेरिया को फॉलो कर लिया, क्राइटेरिया को इनका पूरा हो जाता है, क्राइटेरिया पूरा कर रहे हैं। उसके बाद देखिए उन्होंने स्नातकोत्तर में पैंसठ प्रतिशत अंक और स्नातक में अट्ठावन प्रतिशत अंक हासिल किए हैं। देखिए भाई अट्ठावन प्रतिशत ग्रेजुएशन में है और पीजी भी कर रखे हैं, लेकिन पीजी में 60 से बहुत ज्यादा है, पैंसठ है, मतलब कि ये जान लो कि परसेंटेज वाला भी फॉलो कर रहे हैं। उसके बाद देखिए स्नातकोत्तर की पढ़ाई पूरी करने के बाद पिछले 10 वर्षों से एक बैंक के अग्रिम विभाग में काम कर रहे हैं, तो पोस्ट एक्सपीरियंस वाला भी ये लोग क्राइटेरिया पूरा कर रहे हैं। ग्रुप डिस्कशन में चाहिए कितना 40 और इनको कितना मिला 45, ये भी पूरा हो गया। उसके बाद में देखिए इंटरव्यू में 50 प्रतिशत है ना, 50 प्रतिशत जो है अंक हासिल किए हैं। लेकिन प्रकाश जी एक काम गलत कर दिए, ग्रेजुएशन में 60 प्रतिशत चाहिए, लेकिन ये मेहनत से पढ़ाई नहीं किए और इनको 2% कम मिला, अट्ठावन प्रतिशत मिला। लेकिन पीजी किए थे, तो जब पीजी किए थे तो भाई इनका फायदा मिल गया और बाकी सब पूरा कर रहे हैं, तो इनका क्या है कि मामला महाप्रबंधक को भेजा जाना होगा। ए ऑप्शन आप सभी का यहां पर इस प्रश्न के लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा। पोस्ट के लिए शर्तें एक बार और सुन लीजिए, या तो ग्रेजुएशन में 60 प्रतिशत अंक रहे और अगर 60 प्रतिशत नहीं है तो 50 प्रतिशत रहे और पीजी भी रहे तब साथ में, तब कार्यकारी निदेशक के पास, और वहीं कुछ मामलों में महाप्रबंधक अग्रिम को भेजा जाता है जो लगभग सभी क्राइटेरिया को पूरा कर लेता है, पोस्ट एक्सपीरियंस को भी पूरा कर लेता है। तो आप ऐसे समझिए पोस्ट एक्सपीरियंस अगर पूरा हो गया तब महाप्रबंधक, और नहीं पूरा है तो भाई कार्यकारी निदेशक के पास। चलिए आते हैं अगले प्रश्न पर। बयालीस नंबर का क्वेश्चन स्क्रीन पर देखिए, नीचे दिए गए चित्र में एक कागज पर विचार कीजिए जिसमें फोल्डिंग लाइन के डॉटेड संदर्भ के साथ कुछ कट है, फोल्ड करने के बाद यह कैसा दिखाई देता है। इसी को अगर ऐसे हम फोल्ड कर दें या फिर ऐसे हम फोल्ड कर दें तो कैसा दिखाई देगा।
तो देखिए भाई कैसा दिखाई देगा, ये आकर के ओवरलैप कर जाएगा। ये जो है ये आकर के देखिए ये इस डायरेक्शन में बना है और ये जो है इस डायरेक्शन में बना है। तो जब दोनों आकर के मिलेंगे तो ये तो ऐसे रहेगा और ये क्या होगा, इस तरह का आकर के मिक्स हो जाएगा, एक स्टार की आकृति बन जाएगी। तो विकल्पों के हिसाब से देखिएगा राइट आंसर इस प्रश्न के लिए क्या हो जाएगा। यहाँ पर इस प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। देखिए ये वाला भी आकर के ऐसे जुड़ जाएगा, है ना, बगल बगल में। चलिए उम्मीद करते हैं प्रश्न आपको समझ में आ गया होगा। अगला प्रश्न आप सभी के स्क्रीन पर देखिएगा, तिरालीस नंबर का क्वेश्चन देखिएगा। बयालीस नंबर के क्वेश्चन को हम लोग कर चुके हैं। तिरालीस नंबर के क्वेश्चन पर आते हैं। एक मिनट, यहाँ पे डी तो होगा नहीं, क्यों नहीं होगा? क्योंकि देखिए भाई ये अलग अलग डायरेक्शन के हैं, है ना। लेकिन एक मिनट समझिएगा फिर से, ये अलग अलग डायरेक्शन है तो आ करके इसमें एक में मिल जाएंगे, है ना, एक हो जाएंगे। तो एक के हिसाब से मुझे जो लगता है वो ऑप्शन आप सभी का डी सही लगता है। बाकी आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि आपको क्या लगता है कौन सा विकल्प सही होना चाहिए। चलिए भाई आते हैं अगले प्रश्न पर। तिरालीस नंबर का प्रश्न देखिएगा क्या पूछा है, नीचे दिए गए चित्र में, नीचे दिए गए चित्र में एक कागज पर विचार करिए जिसमें फोल्डिंग लाइन के डॉटेड संदर्भ के साथ कुछ कट है, फोल्ड करने के बाद कैसा दिखेगा। इसको ऐसे फोल्ड करना है तो ये फोल्ड करने के बाद कैसा दिखेगा। तो देखिए ये सेम सेम डायरेक्शन तो है नहीं भाई। चौवालीस नंबर के लिए देखिए, तिरालीस नंबर के लिए देखिए सेम सेम ये दिया है, ये भी ऐसे ये भी है, तो ये आकर के ठीक ऐसे उलट जाएगा, है ना, ठीक आकर के ऐसे उलट जाएगा। तो देखिए इस प्रश्न के लिए क्या हो जाएगा, प्रश्न संख्या तिरालीस के लिए ऑप्शन ए ही ठीक लग रहा है, यही आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न पर आते हैं चौवालीस नंबर पे। तो चौवालीस नंबर पे देखिए कंप्यूटर का हम सॉल्व करवा दिए हैं, इसलिए आप सभी को उम्मीद करते हैं प्रश्न समझ में आ गया होगा। यदि कहीं कोई दिक्कत है तो कमेंट करके आप लोग पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।